हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है verbal and non verbal communication. Communication communication क्या है? Transfer of information one place to another place, जिसमें हम पर्सन टू पर्सन भी कह सकते हैं। जैसे हम बात कर रहे हैं तो ये भी क्या हो रहा है, संचार हो रहा है। सिंपल भाषा में कहा जाए तो जानकारी का आदान प्रदान संचार कहलाता है। तो नेक्स्ट है हमारा टाइप ऑफ कम्युनिकेशन। तो अभी हमने डिस्कस किया है कि एक Verbal communication होता है और एक जो है वो नॉन Verbal communication होता है। ये दो टाइप की हमारी क्या है वो कम्युनिकेशन होती है। आप इसको मौखिक संचार भी बोल सकते हैं या अमौखिक संचार भी बोल सकते हैं। Verbal communication तो communicating with words, written, spoken. Verbal communication consist of speaking, listening, writing and reading. जहाँ पे हम शब्दों का इस्तेमाल करते हैं या लिख के करते हैं या बोल के करते हैं या सुनते हैं या हम पढ़ते हैं, तो इन सभी में जो क्या है वो सब क्या है, वो Verbal communication है। इसमें हम जैसे हम फेस टू फेस बात करते हैं या फिर जहाँ पे चार लोग बैठे होते हैं या पांच लोग बैठे होते हैं, कुछ भी ग्रुप होता है, वहाँ पे जो डिस्कशन की जाती है वो भी क्या है, एक Verbal communication है। काउंसलिंग और इंटरव्यू, जहाँ पर भी जो भी कम्युनिकेशन होती है वो सारी कम्युनिकेशन क्या होती है, वो Verbal communication होती है, क्योंकि वहाँ फेस टू फेस बात की जाती है। तो ये एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे इंफॉर्मेशन को शेयर किया जाता है दो या दो से अधिक लोगों के बीच में, रिटन या ओरल। नेक्स्ट है हमारा टाइप ऑफ Verbal communication. तो Verbal communication जो है वो दो टाइप की होती है, ओरल कम्युनिकेशन और दूसरी होती है रिटन कम्युनिकेशन। ओरल कम्युनिकेशन जहाँ पे हम बोल के कोई भी इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र करते हैं, और रिटन कम्युनिकेशन बोले तो जहाँ पे हम लिख कर कोई जानकारी शेयर करते हैं उसे हम क्या करते हैं, रिटन कम्युनिकेशन कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा एडवांटेज ऑफ Verbal communication. तो फर्स्ट एडवांटेज है मोर पर्सनल एंड इनफॉर्मल। जहाँ पर भी कम्युनिकेशन होती है वहाँ पे हम Verbal communication का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही इमीडिएट इम्पैक्ट करती है और ये हमें अपॉर्चुनिटी प्राप्त करती है लोगों के साथ इंटरेक्शन करने के लिए और उनकी प्रतिक्रिया लेने में, क्योंकि ये बहुत ही फास्ट तरीका है एक संचार का और बहुत ही सस्ता है। ये हमें मदद करती है को वर्कर और फ्रेंड्स के बीच में एक अच्छी रिलेशनशिप बनाने के लिए। नेक्स्ट है हमारा डिसएडवांटेज। तो सबसे बड़ी डिसएडवांटेज इसकी यही है कि जो वर्ड्स एक बार हमने बोल दिए उनको वापस नहीं लिया जा सकता, यानी कि एक बार जो बोल दिया वो बोल दिया। नेक्स्ट है हमारा, इस कम्युनिकेशन को हम आसानी से भूला सकते हैं। नेक्स्ट है, इस कम्युनिकेशन का कोई भी लीगल डेफिनेशन नहीं होता, यानी कि सिर्फ वर्बली जो बोल दिया उसको हम एक लीगल एविडेंस नहीं मान सकते कि ये कोई प्रूफ है किसी भी बात का जो उसने बोली गई हो या किसी ने किसी को बोली हो। नेक्स्ट है नॉन Verbal communication, जिसको हम बोलते हैं अमौखिक संचार, यानी कि बिना शब्दों वाला संचार। इसमें हम ना लिखते हैं ना बोलते हैं, सिर्फ इशारों से ही बात करते हैं, तो इसको हम नॉन Verbal communication कहते हैं। इसमें हम फेशियल एक्सप्रेशन या आई कांटेक्ट या गेस्चर या पोस्चर या स्माइली या अपनी ड्रेस के द्वारा या अपनी अपीयरेंस के द्वारा जो है हम लोगों तक अपनी बात को पहुंचाते हैं। जैसे कि आपने देखा ही होगा कि हाँ, आजकल व्हाट्सएप वगैरह में इमोजी वगैरह होती है, तो वहाँ पे कई स्माइल कर रहे होते हैं, कई रो रहे होते हैं, तो वो सब जो है वो अपनी फीलिंग को बताने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो उस प्रकार की जो कम्युनिकेशन होती है उसको जो है वो नॉन Verbal communication कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारी एडवांटेज ऑफ नॉन Verbal. तो इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज यही है कि जो लोग सुन नहीं पाते या जो बहरे हैं उनके साथ कम्युनिकेट करने में जो है ये मदद करती है। साथ में ही जहाँ पे कोई साइलेंट जोन है, जहाँ पे बात नहीं कर सकते, वहाँ पर हम इसके द्वारा बात कर सकते हैं। और कोई पर्सन दूर है तो उसको हम इशारों से कुछ समझा सकते हैं, या फिर कोई जो हमारी लैंग्वेज नहीं समझ पाता उसको हम जो है इशारों इशारों में जो है वो अपनी बात समझा सकते हैं। इसके द्वारा हम जो है वो लोगों की इमोशन और उनकी फीलिंग को जो को भी कैप्चर कर सकते हैं, उनको पढ़ सकते हैं कि वो कैसा फील कर रहे हैं, वो सैड हैं कि खुश हैं, कि जो भी है उनके मन में जो बात है वो उनके जो है फेस पे दिख जाती है, तो वहाँ से उसको हम नोट कर सकते हैं। तो इस प्रकार की जो है वो नॉन Verbal communication होती है। नेक्स्ट है जी disadvantage of non verbal communication. तो इसकी जो डिसएडवांटेज यही है कि इसको हम पब्लिक टूल नहीं मान सकते कम्युनिकेशन का, क्योंकि इसको हर जगह नहीं इस्तेमाल किया जाता है। नंबर दो, नॉन Verbal में हम कोई भी जो है वो इम्प्रेशन नहीं बना पाते हैं लोगों के ऊपर। नंबर तीन, जो बॉडी लैंग्वेज होती है कई बार उससे क्या होता है मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा हो जाती है, तो वो भी इसकी एक डिसएडवांटेज है, जिसके कारण जो है लोग कोई और ही बात समझ लेते हैं। नेक्स्ट है type of non verbal communication. Number one, facial expression, number two, gesture, body language, posture and eye contact. ये सब सब क्या है वो non verbal type of communication के टाइप्स हैं। तो इसके साथ ही हमारा ये टॉपिक जो आज यहाँ पे ख़त्म होता है।